और भाई कैसे हैं आप सभी लोग? भाई देख रहा हूँ कि यार बहुत से लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, भाई प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो यार। और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर दबाना और भाई वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। और हाँ, ये वीडियो केवल आपके मनोरंजन के लिए बनाया गया है, सो प्लीज़ इसे अपने दिल पे ना लें। फिल्म के पहले सीन में ये आदमी सबका गमछा उठा के देख रहा है कि कौन बैठा हुआ है, लेकिन जो क्रिकेट देखने आएगा वो अपना मुंह ढक के थोड़ी बैठेगा भाई। और यदि वो मुंह ढक लेता है तो फिर उसे दिखेगा क्या? देख रहे हो कैसे मुंह ढक के क्रिकेट देख रहे हैं।
हैं? अरे भाई ये कैसे देख रहे हैं? मुझे भी ये ट्रिक जाननी है।
अब जरा आप लोग कुछ कॉमन सेंस लगाइए। Khesari के गले में ये रस्सी बंधी हुई है और ये जब कूदते हैं तो पेड़ की डाली टूट जाती है, लेकिन रस्सी से डाली खींची है तभी तो टूटी है ना। पर Khesari के गले में तो कुछ नहीं हुआ, जबकि अगर गले में रस्सी खींचेगी तो उनकी गर्दन भी टूट सकती है, लेकिन नहीं, कुछ भी नहीं हुआ उन्हें।
भाई पर शायद इसीलिए उन्हें लोग पनौती बोलते हैं।
कुछ भी।
इस सीन में दूर दूर तक कोई आदमी औरत नहीं दिख रहा है, लेकिन जब कैमरा एंगल चेंज होता है तो यहाँ पे इतनी सारी औरतें आ जाती हैं। लग रहा है कि यहाँ पे शिवरात्रि का मेला लगा हुआ है।
अरे भाई मैं तो अभी जा रहा हूँ।
अबे साले।
ये लड़का इस मोटे आदमी के लिए छाता लेकर खड़ा है ताकि उसे धूप ना लगे, लेकिन इस आदमी को छोड़ के वो छाता अपने ऊपर किया है, जो कि साफ साफ देखा जा सकता है कि उस मोटे आदमी के ऊपर अभी भी धूप पड़ रही है, जबकि इसके ऊपर थोड़ी सी भी धूप नहीं पड़ रही।
Khesari मार उस लड़के को, Khesari मार।
अब ये लड़की Khesari को धक्का देती है और Khesari पानी में जाके गिरते हैं, लेकिन Khesari के गिरने के बाद ये इसमें जाल क्यों फेंकी जा रही है ताकि पानी के छींटे उड़े और ऐसा लगे कोई आदमी पानी में गिरा हुआ है। भाई आप लोग ध्यान से देख सकते हैं वो एक जाल ही है।
हाँ भाई हाँ, हमें दिख रहा है वो एक जाल है।
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप?
अब क्या कोई मुझे बता सकता है कि पीछे इन पेड़ों पे इतनी हाइलोजन लाइट्स क्यों लगी हुई हैं?
अरे भाई लाइटनिंग यार, अगर फिल्म में लाइटनिंग ही अच्छी नहीं रहेगी तो फिर फिल्म कैसी बनेगी?
अबे साले।
इस आदमी के पीछे धूप पड़ रही है जो कि खिड़की से आ रही है, लेकिन जब ये लोग बाहर से आते हैं जो कि बहुत देर करके आते हैं, उसके बाद भी ये धूप उसी एंगल पे पड़ रही है जो कि इनके पीछे साफ-साफ देखा जा सकता है, जबकि टाइम के साथ धूप को भी आगे पीछे होना चाहिए था।
भाई वो लोग टाइम ट्रेवल करके आ रहे हैं।
ये लड़की जब इस लड़के पे आइसक्रीम फेंकती है तो उसके शर्ट पे आइसक्रीम लग जाती है, लेकिन जब कैमरा एंगल चेंज होता है तो उसका शर्ट तो पूरा क्लीन हो गया है। इसका मतलब लगता है वीडियो कट होते होते उसने अपना शर्ट धो लिया और सुखा भी लिया।
अरे भाई ये टेक्नोलॉजी का ज़माना है।
अबे साले।
और यहाँ पे आप लोग साफ साफ देख सकते हैं कि ये चार बंदे हैं, लेकिन जब कैमरा एंगल चेंज होता है तो यहाँ पे ये एक एक्स्ट्रा आ जाता है। और सबसे बड़ी बात, क्या ये लोग पब्लिक प्लेस पे ऐसे ही हथियार लेके घूमते हैं?
भाई भोजपुरी फ़िल्म है, कुछ भी हो सकता है।
ओहो भाई ये देखो, इसके यहाँ पे चाकू ऐसे लगी हुई है, मेरा मतलब बिल्कुल खड़ी है, लेकिन जब कैमरा एंगल चेंज होता है तो ये तो ऐसे हो जाती है। मतलब अब मैं कैसे बताऊं, आप लोग खुद देख लो।
रुक जाओ भाई, मुझे देख लेने दो।
और जब वो चाकू वाला बंदा नीचे गिरता है तो वो बगल में पड़ा होता है, लेकिन जब कैमरा एंगल चेंज होता है तो यहाँ पे तो कोई नहीं है, लेकिन अभी तो ये यही था।
अरे मैं बोल रहा हूँ ना, ये भोजपुरी है, कुछ भी हो सकता है।
ये इस फिल्म की आखिरी और सबसे बड़ी मिस्टेक, इस आदमी को पूरे छाती पे चाकू लगती है, इसका मतलब इसका काम खत्म। और इंडियन रूल के हिसाब से अगर कोई मर्डर करता है तो उसे फांसी की सज़ा होती है। अरे मैं ये क्या बताने लगा, फांसी को छोड़ो, यहाँ पे अभी तक पुलिस भी नहीं आई। अरे पुलिस तो बाद की बात है, ये जितने लोग बगल में खड़े हैं वो भी मेला देख रहे हैं।
हाँ भाई हाँ, शिवरात का।
अबे तू चुप रह, इसीलिए मैं इस सीन पे बोनस पूरे हक से लूँगा। फो इस वीडियो में बस इतना ही। यदि आपको इस वीडियो का पार्ट टू चाहिए तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए।